नमस्कार, मैं doctor Vikas Kumar, principal SD inter college Meerapur, district Muzaffarnagar. मैं आज आपसे बात करूंगा van de Graaff generator के बारे में। Van de Graaff generator का प्रिंसिपल्स, उसकी वर्किंग को समझने से पहले हमें कुछ फिजिक्स के एक दो सिद्धांतों की, एक दो लॉजिक पूर्ण तथ्यों की हमें बात करनी होगी। जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपको देता हूं कि जैसे एक आपने देखा कि ये एक सर्किल है और मैंने इसमें कहीं चोंच सी बना दी हल्की सी। ये अगर बाहर से इसे हम चार्ज देते हैं तो आपको पता होगा कि ये चार्ज सभी कंडक्टिंग मटेरियल पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है इक्वली, समान रूप से बढ़ जाता है ये आवेश। किंतु क्या चार्ज डेंसिटी प्रत्येक पार्ट पर बराबर होगी? अगर ये प्योर सर्किल है तो हाँ, निश्चित रूप से बराबर होगी। किंतु अगर ये कहीं कॉर्नर निकल गया, ये जैसे पॉइंट निकाला मैंने ये, तो इस पर क्या होगा, यहाँ पर चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होगी। चार्ज डेंसिटी की वैल्यू होती है सिग्मा is equal to होगा क्यू अपॉन ए, यानी जहाँ क्या होगा, जहाँ पर सरफेस एरिया ज़्यादा होगा वहाँ पर चार्ज डेंसिटी कम होगी, आवेश घनत्व वहाँ कम होगा, और जहाँ का सरफेस एरिया कम होगा वहाँ चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होगी। अगर आपने, मैं दोबारा इसे थोड़ा सा क्लियर करूं कि अगर आपने देखा कि भाई ये एक सरफेस है ये, और एक सरफेस इससे भी थोड़ा सा बड़ा हो गया ना, ये हो गया, तो निश्चित रूप से इनकी रेडियस क्या होगी, कम होगी, और रेडियस कम होने से क्या हुआ, चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होगी। एक दूसरा भी हम एक तथ्य का यूज हम करेंगे कि अगर कोई कंडक्टर है, कोई स्फीयर है, और उस स्फीयर को हमने 20 वोल्ट दे दिया मान लीजिए, पॉजिटिव चार्ज, और एक उसके अंदर एक दूसरा कंडक्टिंग स्फीयर है और उसको 5 वोल्ट दिया गया उसकी सरफेस पर, और दोनों को अगर हम ऐड कर दें एक दूसरे से, जोड़ दें, तो क्या होगा पता है, अंदर वाले का जो वोल्टेज है या वो चार्ज है वो बाहर वाले सरफेस पर आ जाएगा। इस तथ्य का यूज भी, इस प्रिंसिपल का यूज भी van de Graaff generator में किया गया है। अब हम बात करेंगे सीधा आकर कि भाई van de Graaff generator क्या है और ये किस प्रकार कार्य करता है। आप देखेंगे कि ये एक van de Graaff generator का चित्र मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है। इसमें होगा क्या कि ऊपर एक स्फीयर होता है ये ऊपर, और ये जो स्फीयर है ये कंडक्टिंग मटेरियल का है, बिल्कुल स्फीयर आपको दूर से देखने में ये जो फिगर दिखाई जाएगी आपकी van de Graaff generator की, तो ये इस टाइप की यहाँ ऊपर बिल्कुल स्फीयर होगा ये। और दो स्टैंड हैं ये, ये दोनों स्टैंड जो दोनों तरफ हैं ये इंसुलेटर है, टोटल इंसुलेटर, ग्राउंड से जोड़ा गया उसे इंसुलेटर को। और ये दो मेटल हैं कॉम्ब, ये मेटल कॉम्ब है दोनों, ये मेटल के बने हैं, जैसे कंघा होता है उस शेप में इसे बनाया गया है। यहाँ पर ये मेटल कॉम्ब है, ए भी और बी भी।
और मेटल कॉम्ब कर ये एक घिरनी टाइप है जिससे इसे मोटर लगा होता है, जिससे ये जो एक बेल्ट है ये फ्लेक्सिबल बेल्ट है और नॉन कंडक्टिव बेल्ट है। नॉन कंडक्टिव मीन्स ये कंडक्टर नहीं है, ये नॉन कंडक्टिंग बेल्ट है, इंसुलेटिंग बेल्ट है और ये दो घिरनी पर ये घूम सकती है बेल्ट और उसके साथ साथ एक इसके साथ मोटर भी लगा होता है जो मोटर के द्वारा ये बेल्ट इस पर घूमती है। ये कॉम्ब इनके मेटल कॉम्ब है। अब हम बात करते हैं इसके कार्य करने की कि कार्य किस प्रकार van de Graaff generator करता है। देखिए ये मेटल एक जो कॉम्ब है ये एक इलेक्ट्रिक सोर्स से जुड़ा होता है बैटरी से, और इस बैटरी के द्वारा इस मेटल कॉम्ब पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ये जब पॉजिटिव चार्ज आता है, ये आपको अभी मैंने बताया था एक इसका प्रिंसिपल कि ये पॉजिटिव इलेक्ट्रिक चार्ज डेंसिटी कहाँ ज़्यादा होगी, ये कॉर्नर पर ज़्यादा होती है हमेशा, क्योंकि इनका सरफेस एरिया कम होता है। तो यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा कॉर्नर, इनके सभी जितने भी नुकीले हैं ये इन पार्ट पर सब पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा क्योंकि सोर्स से जुड़ा है। इसके आगे एक ये बेल्ट लगी है जो इंसुलेटर है। ये जब ये बेल्ट इंसुलेटर है तब क्या होगा, इस इंसुलेटर के कुछ इलेक्ट्रॉन्स निकलकर जो ये कॉम्ब पर पॉजिटिव चार्ज आया है उसे खत्म कर देगा, नेगेटिव चार्ज निकलकर। तो उससे क्या होगा, नेगेटिव चार्ज जो इंसुलेटिंग मटेरियल के, जो इस नॉन कंडक्टिव बेल्ट के नेगेटिव चार्ज ने पॉजिटिव को खत्म कर दिया, तो ऑलरेडी ही इस पर फिर पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा। क्योंकि आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ये कॉम्ब है, कॉम्ब पर ये पॉजिटिव चार्ज, साथ में ये बेल्ट, इस बेल्ट पर पॉजिटिव नेगेटिव जो न्यूट्रल था दोनों थे, नेगेटिव तो इससे लड़ने आ गया और इस पॉजिटिव को खत्म कर दिया और वो नेगेटिव भी खत्म हो गया। तो क्या बचा, ये पॉजिटिव चार्ज ही तो बचा, और ये पॉजिटिव चार्ज बेल्ट पर आ जाता है इस पोर्शन में। जब ये पॉजिटिव चार्ज इस पोजीशन में आ जाता है, चूंकि ये बेल्ट नॉन कंडक्टिंग है तो वो पॉजिटिव चार्ज मूवमेंट नहीं करेगा, वो पॉजिटिव चार्ज गतिशील नहीं होगा। अगर ये बेल्ट कंडक्टिंग होती, चालक होती, तब क्या होता, वो चार्ज भी मूवेबल हो जाता। तो ये जहां रखा है वहीं पर पॉजिटिव चार्ज रहेगा। अब हम इस पॉजिटिव चार्ज को ऊपर भेजने के लिए क्या करेंगे, इस बेल्ट को मोटर की सहायता से इसे हम चलाना शुरू कर देंगे। मोटर स्टार्ट करेंगे और जैसे ही मोटर अपना कार्य करेगी, इन दो घिरनियों पर ये पॉजिटिव चार्ज ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। अपने आप ये गया नहीं, अपने आप क्यों नहीं गया, क्योंकि ये बेल्ट नॉन कंडक्टिव थी। अब यह पॉजिटिव चार्ज जो ऊपर चला गया, ये बेल्ट पर चला गया, यहाँ पॉजिटिव चार्ज आ गया ऊपर। अब जब ये पॉजिटिव चार्ज आ गया यहाँ से, यहाँ पे भी एक मेटल कॉम्ब है, उस मैटिक मेटल कॉम्ब के जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सब इसकी ओर अट्रैक्ट हो जाते हैं। नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होता है, उसे नलीफाई करते हैं, और जो इसका पॉजिटिव चार्ज है कॉम्ब का, वो चूंकि जब मैंने भी सिद्धांत बताया था कि अगर अंदर भी स्फीयर है और बाहर भी स्फीयर है या कोई भी शेप है तो वो चार्ज बाहर चला जाता है। तो इस प्रकार इस सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। नीचे से चार्ज आते जाते हैं और ये यहाँ इकट्ठा होना, यहाँ का पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज इसे नलीफाई करता है और यहाँ पॉजिटिव चार्ज सरफेस पर आना शुरू हो जाता है। एक फ़ायदा ये होता है कि ये बेल्ट आगे जाने के बाद फिर न्यूट्रल हो जाती है, क्योंकि जो ये पॉजिटिव चार्ज नीचे से ऊपर आया था वो इस कॉम्ब के इलेक्ट्रॉन के द्वारा समाप्त कर दिया गया और ये पॉजिटिव चार्ज आगे नहीं जाएंगे और ये फिर न्यूट्रल हो जाएगी बेल्ट और ये घूमकर फिर से नीचे आएगी। और नीचे आने के बाद क्या करेगी ये बेल्ट, जब ये बेल्ट नीचे आएगी फिर ये इस कॉम्ब के पास आएगा और फिर यहाँ का पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर जाएगा और वो बेल्ट ऊपर लेकर जाने का कार्य करेगी, कैरियर का कार्य ये करेगी। और हर चक्कर में सरफेस पर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होता जाएगा। पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होने के साथ साथ यहाँ ज़्यादा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डेवलप होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा। उस इलेक्ट्रिक फील्ड से जो बाहर की एयर है, है ना, जो बाहर की एयर है वो भी प्रभावित होगी, उसका भी आयोनाइजेशन ना हो जाए, इस वजह से इसे एक बॉक्स में रखा जाता है और उसमें कोई भी निष्क्रिय गैस जैसे S F six sulphur hexafluoride उसको भर दिया जाता है। Van de Graaff generator का यूज क्या होता है? Van de Graaff generator का यूज इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करने में, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करने में होता है। और आपने बहुत सी न्यूक्लियर रिएक्शंस सुनी होंगी, उन न्यूक्लियर रिएक्शंस में इलेक्ट्रॉन ने इलेक्ट्रॉन की टक्कर मार दी, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का टक्कर हो गया, प्रोटॉन पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का टक्कर हो गया, तो उसे इतना ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस देने के लिए Van de Graaff generator का उपयोग किया जाता है। अब हम आपको उसका प्रैक्टिकल रूप दिखाते हैं कि Van de Graaff generator जो आप देखते हैं दूर से देखने से वो कैसा लगता है। ये वो सिस्टम है जो आपको दिखाया गया। इस सिस्टम में एक घिरनी, घिरनी के ऊपर से एक नॉन कंडक्टिंग बेल्ट होकर जा रही है जो मैंने बताया था। नीचे दो कॉम्ब, एक कॉम्ब नीचे कॉम्ब ऊपर, मेटल कॉम्ब, और ऊपर का स्फीयर जो टोटल मेटल का है, स्टैंड इंसुलेटिंग है। और क्या होगा, जैसा कि आपको बताया था मैंने कि नीचे का जो इलेक्ट्रिक कॉम्ब है वो पॉजिटिव चार्ज बेल्ट पर भेज देता है, और चूंकि ये नॉन कंडक्टिंग है बेल्ट, अचालक है, तो क्या होगा, वो पॉजिटिव चार्ज खुद तो ऊपर नहीं जा सकता। तो हम क्या करते हैं, हम मोटर के द्वारा मोटर के द्वारा बेल्ट को खिसकाते हैं, चारों तरफ घुमाते हैं और ये पॉजिटिव चार्ज ऊपर जाना शुरू हो जाता है, जैसे जा रहा है लगातार। अब ये पॉजिटिव चार्ज सरफेस पर जाकर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है और स्फीयर पर क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होती है और पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होने के साथ साथ इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू ज़्यादा होती चली जाती है और van de Graaff generator के द्वारा इलेक्ट्रिक फील्ड या पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होना शुरू हो जाता है कि बहुत ज़्यादा पोटेंशियल सरफेस पर आ जाता है। इस पोटेंशियल का उपयोग हम न्यूक्लियर रिएक्शंस में करते हैं और न्यूक्लियर रिएक्शंस में पार्टिकल्स की टक्कर होने के कारण या और भी बहुत से कार्य किए जाते हैं। जैसे मैं इसका एक एग्जाम्पल और दिखाता हूँ आपको। ये देखिए आप कि जैसे इसकी वर्किंग से आप समझ जाएंगे कि ये पॉजिटिव चार्ज जा रहा है और वो पॉजिटिव चार्ज नीचे जाके इसे पोटेंशियल देता है और उसका हम यूज हम कर रहे हैं। एक अन्य एग्जाम्पल देखिए आप, उस अन्य एग्जाम्पल को भी आप देखेंगे तो किस प्रकार ये फ्लो हो रहा है चार्ज का, पोटेंशियल का, इलेक्ट्रिक फील्ड का, हम डिफरेंट जगह उसका उपयोग हम कर ले करते हैं। डिफरेंट एप्लीकेशंस हैं जिनका यूज हम करते हैं, जिनको आप बहुत इजीली देख सकते हैं, समझ सकते हैं। एक अन्य एग्जाम्पल कि देखिए चार्ज आया और वो चार्ज के कारण ही ये जो बैलून है ये इससे चिपक जाएगा और देखिए मूवमेंट कर रहा है, परंतु ये बैलून इससे हटने को तैयार नहीं है क्योंकि वो इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण अट्रैक्शन फोर्स हुआ, डेवलप हुआ, तो ऐसा होता है। अन्य एग्जाम्पल हम देखते हैं, ये देखिए आप इसका एग्जाम्पल। तो van de Graaff generator के बहुत सब उपयोग हैं और जो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप किया जाता है, इलेक्ट्रिक चार्ज डेवलप किया जा सकता है और पोटेंशियल डेवलप होता है और उस पोटेंशियल का हम बहुत से कार्यों में उपयोग हम करते हैं। एक अन्य उपयोग थोड़े समय बाद आप देखेंगे। तो इस प्रकार van de Graaff generator हमारे लिए बहुत उपयोगी है और आपने van de Graaff generator का नाम भी बहुत सुना होगा, आज उसकी कार्यविधि भी आपको समझ आई होगी। धन्यवाद।